सो, सभी प्रिय विद्यार्थियों को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar और स्वागत है आपका हमारे फोरम MKS चैनल में। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे AIIMS BSC NURSING की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। पूरा अपडेट पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हो चुका है और कम अंकों पे भी सिलेक्शन होने वाला है इस बार तो 2023 में। और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि यहाँ पर एक साथ डबल काउंसलिंग का अपडेट जारी कर दिया है, यानी कि आपके फर्स्ट राउंड का भी आ चुका है, साथ में सेकंड राउंड का भी अपडेट यहाँ पर आ चुका है। एक साथ डबल खुशखबरी आ चुकी है तो लाइक तो बनता है। अब हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सा कॉलेज यहाँ पर मिलने वाला है। तो पहले आप टाइम टेबल देख लो AIIMS BSC NURSING COUNSELING का। और इतना ही नहीं प्रिय विद्यार्थियों, आपको तो पता ही होगा कि आपके सारे कमेंट यहाँ पर देखे जाते हैं। तो विद्यार्थियों ने कमेंट किए थे, सर इतने अंक हैं हमारे तो कौन सा कॉलेज हमको मिलेगा ज़रा बता दीजिए। तो वो भी हम आपको बताएंगे क्योंकि यहाँ पर हर एक विद्यार्थी की सुनवाई होती है। चलिए यहाँ पर टाइम टेबल आप देख लो फर्स्ट राउंड का। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग आपकी आज से ही स्टार्ट है 24 जुलाई से, और ये कब तक चलेगी? 28 जुलाई 2023 तक, यानी कि 24 से 28 के बीच आप काउंसलिंग करवा सकते हो। जिस प्रकार आपने फॉर्म भरा था उसी प्रकार आपको कंप्यूटर सेंटर की जो शॉप होती है, साइबर कैफ की जो शॉप होती है, दुकान होती है, वहाँ पर जाकर आपको फॉर्म भरना है काउंसलिंग का। और वहाँ पर कॉलेज आपको भरने हैं जो आपको अच्छे लगते हैं, जो आप प्रायोरिटी में रखना चाहते हैं, वो आपको भरने होंगे कि हाँ हमको ये ये कॉलेज चाहिए। तो आपके नंबरों के बेस पर आपको वो कॉलेज मिल जाएगा रिजल्ट के टाइम पे, यहाँ पर सीट अलॉटमेंट के टाइम पे, अगर आपके मार्क्स अच्छे होंगे तो। अब यहाँ पर आपका 28 तक तो फर्स्ट राउंड का चॉइस फिलिंग हो जाएगा और यहाँ पर अनाउंसमेंट हो जाएगा 1 अगस्त को फर्स्ट राउंड का। और ऑनलाइन एक्सेप्टेंस जो सीट आपको मिली है उसका एक्सेप्टेंस चलेगा आपका 7 से 12 अगस्त तक। यानी कि प्रिय विद्यार्थियों, 1 अगस्त को पता लग जाएगा कि कौन सा एम्स आपको मिला है। फिर आपको कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी होगी, डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करवाने होंगे जो एम्स आपको मिला है वहां पर जाकर। सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। अब यहाँ पर रिपोर्टिंग का टाइम रहेगा आपका 7 अगस्त से 12 अगस्त। ये बहुत इंपॉर्टेंट है पूरा टाइम टेबल। वो तो टेलीग्राम पर भी डाल देंगे, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।
फिर यहाँ पर आता है आपका सेकंड राउंड। तो आपका सेकंड राउंड का जो अनाउंसमेंट होगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे 18 अगस्त को, और जो वेकांट सीट है उसका अपडेट भी 18 अगस्त को जारी कर दिया जाएगा कि इतनी सीटें खाली रह गई फर्स्ट राउंड होने के बाद। फिर यहाँ पर सेकंड राउंड का जो ज्वाइनिंग होता है, जो आप एडमिशन लेने जाओगे, वो 19 अगस्त से 25 अगस्त रहने वाला है और डीडीज में बनती है। अब यहाँ पर कौन कौन से एम्स है, कौन से नंबरों पे आपको कौन सा एम्स मिलेगा, कट ऑफ क्या रहने वाली है, चलो सारी चर्चा यहाँ पर हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये पूरा अपडेट आ चुका है काउंसलिंग का और काउंसलिंग आपकी आज से स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पर काफ़ी सारे प्रिय विद्यार्थी बोलेंगे, सर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमको चाहिए? तो ये लिस्ट आप देख लो, चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये डॉक्यूमेंट्स आपको एम्स जो आपको मिलेगा, यानी कि कॉलेज अलॉट होने के बाद जब आप रिपोर्टिंग के लिए जाओगे ना, वहाँ पर आपको लेकर जाना होगा ओरिजिनल सारे डॉक्यूमेंट्स। जैसे कि पहला डॉक्यूमेंट्स एम्स का एडमिट कार्ड, जो आप एंट्रेंस एग्जाम देने गए थे तो आपके पास एडमिट कार्ड आया होगा जब आप एग्ज़ाम देकर आए हो, तो वो आपको लेकर जाना है। रजिस्ट्रेशन की स्लिप आपको चाहिए, ऑफर लेटर, सीट अलॉटमेंट जो आपको होगा ना उसका प्रिंट आउट, सर्टिफिकेट प्रूफ, दसवीं बारहवीं का मार्कशीट आपको चाहिए, और यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट आपको चाहिए, बारहवीं का माइग्रेशन आपको चाहिए। ये इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको पहले से ही तैयार करके रखने हैं, तभी आप वहाँ पर एडमिशन ले सकोगे। तो इसकी लिस्ट हम टेलीग्राम पर डाल देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पर काफ़ी सारे विद्यार्थी बोलेंगे, सर एम्स में इस बार कम अंकों पे भी सिलेक्शन किस प्रकार से होने वाला है? तो देखो बहुत सारे नए एम्स भी बन चुके हैं और कौन-कौन से एम्स है वो भी आप यहाँ पर देख लो। जैसे कि ये रही पूरी लिस्ट है, जैसे कि आपका एम्स दिल्ली टॉप पे हो गया, इसको प्रायोरिटी में रखना। अगर जिनके 200 तक रैंक है और 150 तक रैंक है ना, वो तो एम्स दिल्ली इस प्रकार का टॉप का रखना कोई इशू नहीं है। भोपाल हो गया, भुवनेश्वर हो गया, ठीक है, आपका जोधपुर हो गया, यहाँ पर आप देख लो पटना का हो गया, रायपुर हो गया, ऋषिकेश हो गया, नागपुर वाला हो गया, ठीक है, ये सारे टॉप के नागपुर। और आपका ये देखिए पूरी लिस्ट हम टेलीग्राम पर डाल देंगे, गोरखपुर, बिलासपुर, बठिंडा, है ना। और इसके अलावा आपको पता है दो और एम्स ओपन हो चुके थे, तो टोटल आपके पंद्रह के समथिंग यहाँ पर हो गए। और भी अपडेट देख लो आप।
जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, टोटल सीटों की बात करें तो आपकी 1100 के भी अबाव हो चुकी है, क्योंकि ये पहले का अपडेट था दिल्ली, बठिंडा, भोपाल और भुवनेश्वर, आपका गोरखपुर, जोधपुर, इसके अलावा एक दो और एम्स में आपको पता है सीटें बढ़ चुकी है। 50 का तो मैंने अपडेट कल परसों ही बता दिया था कि 50 सीटें बढ़ चुकी है, ठीक है। तो इस वजह से कट ऑफ कम रहने वाला है। अब कट ऑफ कितना रहेगा ये जान लो, कितनी रैंक वालों को गवर्नमेंट यहाँ पर मिल जाएगा कॉलेज एम्स, वो भी जानना आपके लिए ज़रूरी है। सो प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि ऑफिशियली आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, खुद एम्स ने आपके लिए कट ऑफ यहाँ पर तैयार कर रखा है, तो चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी में अगर आप आते हो सो बेसिकली 4361 तक यहाँ पर कट ऑफ मेंशन किया हुआ है। तो अगर आपका यहाँ तक रैंक है तो नो टेंशन आप रहो। ई डब्ल्यू एस में अगर आप चार हज़ार तीन सौ उनसठ तक आपका रैंक है तो बिल्कुल आप सेफ हो, no tension. O B C N C L छः हज़ार एक सौ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, प्लस अगर आपका है, अगर छः हज़ार भी मान के चलो तब भी आपको नो टेंशन, ठीक है, आराम से आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ले सकते हो। इसके अलावा आप देख पा रहे होंगे एस सी और एस टी का, ये देखिए eight thousand four hundred plus आपका रहने वाला है। तो बेसिकली ये जो लिस्ट जारी की गई थी, ये देखिए, ये लिस्ट में 40 से ऊपर वालों का नाम है, रोल नंबर है, रिजल्ट है। अब 40 से जो कम अंक वाले हैं उनका तो वैसे भी नहीं होगा, इसीलिए एम्स ने पहले ये लिस्ट तैयार करके भेज दी है। तो अगर आपका अनरिजर्व्ड में 4000 तक भी रैंक है तो बिल्कुल आप सेफ जोन में हो। अब आपके कुछ कमेंट भी आ रहे थे, चलो कमेंटों को यहाँ पर देख लेते। और सभी विद्यार्थियों को पता ही कि यूट्यूब का ये एकमात्र चैनल है जहाँ पर सारे कमेंटों को सम्मान दिया जाता है। सो प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, सारे कमेंट आपके ओपन कर लिए और वन बाय वन करके सभी का रिप्लाई आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो उनसे पहले ऐसे विद्यार्थी जिनके 40 से कम अंक है एम्स में, तो उनके लिए यहाँ पर देखो 2024 के लिए नया बैच स्टार्ट है। अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो और किस प्रकार से करना है थोड़ा सा प्रोसीजर आपको बता देते, फिर आपके कमेंटों का रिप्लाई यहाँ पर देंगे। गूगल प्ले स्टोर पे MKS academy application है, लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है और 699 का कोर्स आपको दिखेगा, वो ज्वाइन करके आप एम्स की तैयारी आराम से कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो, अधिक जानकारी के लिए यहाँ पर आपके लिए कॉन्टैक्ट नंबर, हेल्पलाइन नंबर भी है और इसमें आपको LIVE CLASS मिलता है, रिकॉर्डेड मिलता है, notes, test, practice MCQs, old paper, ये सब आपको मिलता है। तो बेसिकली कोचिंग क्लासेज लेने के लिए इन नंबरों पे आप क्या कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। नया बैच स्टार्ट है।
सो, यहाँ पर पहला कमेंट है तमन्ना का sir I scored three eight six and rank two thousand two sixty हो जाएगा मिल जाएगा आपको पक्का AIIMS. Sir I got fifty three from general caste इनको भी मिल जाएगा थर्ड राउंड तक तो मिल ही जाएगा आपको। और अंजलि कोरी को तो सब जानते रेगुलर विद्यार्थी है हमारे चैनल पे, ठीक है? Thank you so much Anjali Kori. और हंसा सैनी, सर सेकंड लिस्ट कब आएगी? हंसा सैनी वेट मत करो, तैयारी शुरू कर दो। सेकंड लिस्ट में से एक का भी सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि सेकंड लिस्ट चालीस से नीचे वालों की है, डॉक्टर। साठ नंबर रैंक के सत्रह सौ चौंसठ हो जाएगा, एम्स मिल जाएगा पक्का आपको congratulation M S Chaudhary second round कब होगा? सेकंड राउंड आ गया ना अभी? आपका टाइम टेबल अभी बताया मैंने M S Chaudhary. Raman Chand Gupta second round में रिज़ल्ट दिखाई नहीं नहीं, वो तो रिज़ल्ट देकर भी क्या करोगे? सेकंड राउंड जो आपका रिज़ल्ट है ना, वो चालीस से नीचे वालों का ही है। और वैसे भी वो तो कट ऑफ़ की जो रेंज है उससे बाहर चले गए। तो जिनका भी सिलेक्शन होगा वो फ़र्स्ट लिस्ट से ही होगा। सर आप बीएससी के बारे में बता, बिल्कुल बता देंगे। बीएससी पैरामेडिकल का रिज़ल्ट का भी अपडेट आपको दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं। और जो भी आपका रैंक है उस सर का, सर फिफ्टी सिक्स नंबर है, रैंक है छब्बीस सौ हो जाएगा आपका भी। सर मेरी एस सी कैटेगरी में पीडब्ल्यूडी मिल जाएगा, यहाँ पर नंबर बताओ आपके कितने हैं, ठीक है ना वंदना। और जो भी डाउट है आप बताते रहो, सारे कमेंट आपके देखे जाएँगे। काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, कोई डाउट हो तो बेशक बिना किसी झिझक के कमेंट कर दो, सारे कमेंट हम देखेंगे, चाहे आप कोई भी स्टूडेंट हो, ठीक है। तो लिंक नीचे दे रखा है टेलीग्राम का, एप्लीकेशन का, तो वहाँ से भी अधिक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हो।